Hello everyone, welcome to Bank Vlogger. तो आज की इस वीडियो में मैं S B I clerical mains के रिगार्डिंग मैथ्स की स्ट्रेटजी के बारे में डिस्कस करूंगा। तो देखिए, मेंस में मैथ्स जो है वो 50 क्वेश्चन आएंगे 50 मार्क्स के, ठीक है। हमें 45 मिनट्स मिलेंगे यहाँ पर। तो अभी देखिए क्या-क्या चीज़ें वहाँ पर पूछी जाती है मेंस में, तो पहले उसके रिगार्डिंग बात करता हूँ मैं। Data interpretation, caselet, simplification, approximation, missing या wrong number series, quadratic equations, fourth पे क्वांटिटी 1, क्वांटिटी 2 के क्वेश्चन, डेटा सफिशिएंसी, फिर जो हमारे चैप्टर्स पे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी देखिए डाटा इंटरप्रिटेशन के वहाँ पर आपको मिनिमम 3 सेट मिलेंगे, ठीक है, चाहे वो लाइन हो, चाहे वो बार हो, चाहे वो पाई चार्ट हो, ठीक है। केसलेट आपको मिनिमम एक तो रहेगा ही, ठीक है, एक से दो भी पूछ सकते हैं। Simplification, approximation, missing number series या रॉन्ग नंबर सीरीज या क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसमें से सिर्फ 5 मार्क्स का ही आएगा अगर क्लरिकल में पूछा गया तो, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये भी 5 मार्क्स में पूछ सकते हैं, ये भी 5 मार्क्स में, डाटा सफिशिएंसी भी, ठीक है, ये 15 नंबर तक आ सकता है, ठीक है। बेसिकली होता क्या है, डाटा इंटरप्रिटेशन और केसलेट को मिलाकर, ये फर्स्ट और सेकंड को मिलाकर ना, वो अराउंड 23 टू 25 क्वेश्चंस पूछेंगे, ठीक है। या तो वो 4 डाटा इंटरप्रिटेशन भी पूछ सकते हैं, ठीक है, हो सकता है वो केसलेट ना पूछे, बट अभी जो ट्रेंड चल रहा है वो केसलेट जरूर पूछते हैं, ठीक है। 4 सेट डाटा इंटरप्रिटेशन के भी हो सकते हैं और एक केसलेट भी हो सकता है। मतलब कि आप मैक्सिमम ये एक्सपेक्ट कर सकते हो, जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड को अगर हम प्लस करें तो उसमें से आप 25 टू 30 मार्क्स का जो पेपर है वो एक्सपेक्ट कर सकते हो, और आता ही है हमेशा, ठीक है। आप अपने डाटा इंटरप्रिटेशन की तैयारी अच्छे तरीके से रखें, क्योंकि अब जो डाटा इंटरप्रिटेशन या केसलेट वगैरह पूछते हैं उसमें लॉजिकल कंसेप्ट लगते हैं, ठीक है। तो आपका जो भी आप चैप्टर अगर कर रहे हो तो मैं चैप्टर यहाँ पर नोट डाउन करूँगा, सीरियल वाइज आप उसी तरीके से ही चैप्टर को अपना प्रिपेयर कीजिएगा, तो आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी वहाँ पर डाटा इंटरप्रिटेशन सोल्व करने में। अगर तो आपने पिछले साल का S B I clerical mains दिया है तो आपको पता ही होगा कि डाटा इंटरप्रिटेशन का अभी क्या लेवल है, ठीक है। ये नहीं कि पहले हम दो साल पहले जो एग्जाम देते थे वैसी डाटा इंटरप्रिटेशन आएगी तो ईजिली हम लोग ट्वेंटी प्लस वहाँ पर टारगेट कर लेंगे, तो अभी वो ट्वेंटी प्लस लेने के लिए भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। तो क्वांटिटी वन, क्वांटिटी, क्वांटिटी टू, ये जो फोर, फाइव और सिक्स जो हमारा सेक्शन रहेगा ना इसमें से वो सारे चैप्टर्स के ऊपर होंगे, ठीक है। अभी देखिए पचास क्वेश्चन आते हैं तो हाफ तो इन्होंने ये फर्स्ट सेकंड थर्ड में आ जाएगा आपका, और बाकी का जो हाफ रहेगा वो फोर, फिफ्थ और सिक्स्थ पूछा जाएगा, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर आपके फुल फ्लैज चैप्टर्स चलेंगे। यहाँ पर आपके जो अगर मैं कहूँ तो डाटा इंटरप्रिटेशन या सिंप्लीफिकेशन नॉर्मल जो थोड़ा सा ईजी वे रहता है कि एग्जाम में जो फर्स्ट प्रेफरेंस जो बच्चे देते हैं ना वो इन्हीं चीज़ों को देते हैं, ठीक है। तो अगर तो जिन, जिनकी प्रैक्टिस अच्छी है, जिनके चैप्टर्स पे मतलब कि कमांड है जिनकी, तो वो quantity one, quantity two, data sufficiency और ये सब क्वेश्चन भी पहले अटेम्प्ट कर सकते हैं। मेरी राय में अगर आप data interpretation, caselet, simplification, approximation पहले कीजिएगा, ठीक है, तो काफ़ी इजी रहेगा आपके लिए, वहाँ पर आप स्कोर अच्छा स्कोर कर पाओगे। अभी देखिए चैप्टर्स में कौन-कौन से चैप्टर आपने तैयार करने हैं वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। First of all percentage, profit and loss, ratio and proportion, फिर हमारा partnership, average, problem on ages. ये मैं सीरियल ऑर्डर वाइज क्यों लिख रहा हूँ, अगर देखिए पहले इसको डिस्कस करता हूँ मैं। सबसे पहले आप परसेंटेज कीजिएगा, उसके बाद आप प्रॉफिट एंड लॉस कीजिएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप परसेंटेज करोगे तो प्रॉफिट एंड लॉस साथ में करोगे, क्योंकि ये रिलेटेबल होते हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियो में प्रॉफिट एंड लॉस का जो बेसिक कंसेप्ट समझाया था वो परसेंटेज को बेस मानते हुए उसको लेकर गया था, ठीक है। तो कैसे हम परसेंटेज को एक बेस मानकर हम प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन कर सकते हैं। रेशो के बाद आप पार्टनरशिप करना, फिर एवरेज वाला चैप्टर करना, ठीक है, फिर प्रॉब्लम ऑन एजेस वाला चैप्टर करना। जब आप प्रॉब्लम ऑन एजेस अगर शुरू से ही अगर मान लीजिए फर्स्ट ही आपने प्रॉब्लम ऑन एजेस वाला चैप्टर उठा लिया ना, तो कुछ रेशो के कंसेप्ट इसमें लगते हैं, ठीक है, एवरेज वाला कंसेप्ट भी लगता है, तो फिर वो आप आपको समझने में थोड़ी दिक्कत आएगी। तो आप ऐसे ही सीरियल ऑर्डर वाइज चलिएगा, ठीक है। फिर आप सिंपल इंटरेस्ट, फिर आप कंपाउंड इंटरेस्ट करना, ठीक है, फिर time and work, time and work के बाद pipe and cisterns, ठीक है। उसके बाद आप चलाना speed, distance, speed and distance में जो आगे आते हैं बोट्स एंड स्ट्रीम, इसके भी क्वेश्चन प्रीलिम्स और मेंस में पूछे जाते हैं। फिर प्रॉब्लम ऑन ट्रेन्स, ये चैप्टर, ये सभी आप एक सीरियल ऑर्डर वाइज चलिएगा, ठीक है। टाइम एंड वर्क और पाइप्स एंड सिस्टम्स, ये रिलेटेबल कंसेप्ट लगता है इनका, ठीक है। वही स्पीड एंड डिस्टेंस और प्रॉब्लम ऑन ट्रेन्स तक वो भी सेम ही एवरेज स्पीड और ये सभी कंसेप्ट वहाँ पर लगते हैं, ठीक है। तो आप ये जो जितने भी थर्टीन चैप्टर मैंने लिखे हैं, एक और है जैसे एरियाज वाले हो गए, ठीक है, फिर हमारे प्रोबेबिलिटी हो गए, वो ज़्यादातर बच्चे जो है ये चैप्टर जो है स्किप कर जाते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर है। तो आप एक सिस्टमेटिक वे में चीज़ों को तैयार करना शुरू कीजिए, ठीक है। अगर आपने कोई लेक्चर देखा है, मतलब आप ऑनलाइन स्टडी कर रहे हो, ठीक है, नहीं कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया, अगर आपने परसेंटेज का कोई लेक्चर देखा है ऑनलाइन, ठीक है, फिर परसेंटेज के रिगार्डिंग आप कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप सोल्व कीजिए, ठीक है। एक और चीज़ करना, आप अगर ऑनलाइन कोई भी वीडियोस देख रहे हो, किसी भी कंसेप्ट की देख रहे हो ना, तो ये सब चीज़ें जो है आपने कोई भी अभी शॉर्टकट नहीं यूज़ करना, शॉर्टकट यूज़ ना कीजिएगा, आप बेसिक से समझिएगा उस चीज़ को और अपने तरीके से करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। ये सभी जो चीज़ें अगर आप करोगे ना, क्योंकि ज़्यादातर जो एग्ज़ाम में डाटा इंटरप्रिटेशन पूछी जाती है उसमें हमारा परसेंटेज का कंसेप्ट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है। परसेंटेज तो मैं आपको अभी से ही, हमेशा से ही यही कहता आया हूँ कि परसेंटेज को आप इतना स्ट्रॉन्ग कर लो कि कोई भी अगर आप क्वेश्चन देखो तो उसकी इक्वेशन आपके दिमाग में जल्दी से जल्दी बननी चाहिए, ठीक है। आप वहाँ पर कंफ्यूज नहीं होने चाहिए। अगर वहाँ पर आप कंफ्यूज हो गए, ठीक है, हड़बड़ाहट के चक्कर में आपकी डाटा इंटरप्रिटेशन भी नहीं सोल्व होगी। अगर यहाँ पर देखिए तीन से चार सेट अगर डीआई के आते हैं, अगर आप मान लीजिए तीन सेट आए हैं तो आपने दो कर लिए हैं, ठीक है, तो एक आपका सॉल्व नहीं हो रहा, आपको नहीं उस टाइम पर इक्वेशन का पता नहीं चल रहा, तो आप कम से कम इन चैप्टर्स में तो चार पांच क्वेश्चन कर ही लोगे, ठीक है। क्लरिकल लेवल में इन चैप्टर में जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मॉडरेट रहते हैं, इतने ज़्यादा टफ नहीं आते, ठीक है। कुछ आधे चैप्टर में से वो टफ क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं, ठीक है। वो यही होता है कि एक एवरेज से एवरेज बच्चा भी उस उन क्वेश्चंस को कर पाए, इतने ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, ठीक है। तो अगर आपके ये चौदह पंद्रह जो चैप्टर मैंने यहाँ पर लिखे हैं, अगर आप इनमें से बारह तेरह तक भी करते हो या यहाँ तक भी तेरह तक भी कर लेते हो ना पूरे अच्छे तरीके से, तो ये भी आपकी, आपके लिए काफ़ी बेनिफिट रहेगा, ठीक है। आप इनमें से ही आपको दस क्वेश्चन आराम से इजीली मिल जाएंगे वहाँ पर जो डुएबल होंगे, ठीक है। अगर एक डीआई फंसती है आपकी वहाँ पर तो आप कम से कम अपनी एवरेज तो हो जो इन सब चैप्टर्स में से पूरी कर सकते हो। अभी ये देखिए, ये तेरह चैप्टर अगर आपने अच्छे तरीके से कर लिए ना यहाँ तक, तो आपका ये फोर फाइव सिक्स वाला जो कॉलम है ना उसमें भी आप बड़े आराम से अटैम्प्ट कर सकते हो, जो कि बच्चे करने से डरते हैं कि यार अगर मैंने ये चैप्टर में से उठा लिया तो अगर सॉल्व ना हुआ तो क्या होगा। कुछ नहीं, इतना डर मत रखना अपने आप में। मॉडरेट क्वेश्चन पूछते हैं वो, इतने टफ नहीं जाते, आप कर सकोगे वहाँ पर। और मेन बात, अगर आपने मान लीजिए प्रॉफिट एंड लॉस का कोई लेक्चर देखा है, ठीक है, तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आर एस अग्रवाल की बुक अपने पास रख लीजिए, ठीक है, जितने भी बैक क्वेश्चन उसके दिए हुए हैं वो सभी सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। अगर आर आर एस अग्रवाल सॉल्व कर लेते हो तो फिर अरिहंत की बुक ले लेना, ठीक है, तो बुक वाले भी क्वेश्चन आप सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। तो बिना किसी शॉर्टकट के आप उसको बेस में को अगर आप समझोगे ना तो आपका मैथ्स में से मतलब कि मैं कहूँगा कि आप थर्टी फाइव प्लस बड़े आराम से स्कोर कर सकते हो वहाँ पर, ठीक है। बाकी ये आपकी प्रैक्टिस के ऊपर है। तो आप जब भी ये चैप्टर उठाओ ना, जैसे मैंने मान लीजिए आज परसेंटेज स्टार्ट स्टार्ट किया है, ठीक है, अगर परसेंटेज को मैं दो दिन मान लीजिए अगर आप थर्टीन चैप्टर को दो दिन के हिसाब से भी करते हो ना एक चैप्टर, तो ये ट्वेंटी सिक्स डेज लेगा, ठीक है। चलो वन मंथ मान लीजिए, ठीक है, एक महीना मान के चलो कि हाँ यार मैंने एक महीना ये चैप्टर्स के ऊपर पूरा अच्छे तरीके से फोकस करना है, ठीक है। एक चैप्टर के सौ क्वेश्चन भी अगर मान के चलो तो एक दिन में पचास, ठीक है। वैसे बच्चों की इतनी स्पीड होती है, जैसे सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट के इतने ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होते, ठीक है, और ना ही बोट्स एंड स्टीम के आप इतने क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो आप एक दिन में भी ख़त्म कर सकते हो, ठीक है। रेशो के साथ आप मिक्सचर और एलिगेशन भी जोड़ लेना, ये मैं यहाँ पर स्किप कर गया हूँ, ठीक है, मिक्सचर एंड एलिगेशन वाला चैप्टर। तो अगर आप सिमेट्री से ये चीज़ें करोगे ना तो बड़े आराम से आप इजीली आपको ये कंसेप्ट आपके दिमाग में जाएंगे, आपको कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी इन सब चैप्टर को समझने में, ठीक है। आप अपनी प्रैक्टिस रखिए जी, देखिए एक महीना इनके लिए सफिशेंट रहेगा। अगर आप बुक में से भी सॉल्व करते हो ना तो एक महीना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सफिशेंट रहेगा, क्योंकि ये चीज़ें मैंने खुद ही आजमाई हुई है, खुद की आ, मेरा ये एक्सपीरियंस है खुद का ही, तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आप इन चैप्टर, अगर आप सोच रहे हो कि इन चैप्टर के बिना हमारी गाड़ी आगे बढ़ेगी तो भाई बिल्कुल नहीं होगा ऐसा, ठीक है। डाटा इंटरप्रिटेशन का जो अभी लेवल है वो काफ़ी अभी बढ़ गया है, ठीक है। कोई भी इजी ऐसा नहीं होता कि हाँ यार आपने डाटा देखा और उसको सीधा ही सॉल्व करना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं होता। अब हमें इक्वेशंस बनानी पड़ती है, इक्वेशंस आप तभी ही बना पाओगे अगर आपने कुछ चैप्टर सॉल्व करे होंगे इनमें से तो, ठीक है। तो सिंपल बात यही है। तो आप अपना चैप्टर चलाएंगे, देखिए अगर आप एक दिन में एक चैप्टर भी करते हो तो पूरा दिन तो लगेगा नहीं उसको, बाकी के टाइम पे आप रीजनिंग कर सकते हो, ठीक है, आप इंग्लिश कर सकते हो, आप जीके कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि इतना कुछ टफ रहेगा आपके लिए। और आप जो है अभी प्रीलिम्स लेवल वाली चीज़ें मत चलाइए, ठीक है। अगर आपने एक दो प्रीलिम्स दे दिए हैं, आपका बेस अभी ठीक ठीक है आपका बेस, तो प्रीलिम्स में तो बेसिक लेवल के क्वेश्चन पूछते हैं क्लरिकल में, बट अभी आप जो है प्रीलिम्स से थोड़ा ऊपर उठिए, थोड़े मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कीजिए, तभी आपका इंटरेस्ट बनेगा और अच्छे लेवल के क्वेश्चन करने पे। 25 टू 30 मार्क्स का आपको यहाँ से मिल जाएगा, और जो आगे जो बचे हमारे 20 से 25 नंबर वो यहाँ से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, तो यही था मेन मैथ्स के बारे में। तो चैप्टर को आप करना शुरू कर दीजिए, अच्छे लेवल की डीआई सोल्व करना शुरू कर दीजिए। अगर आपने चैप्टर अच्छे से करे होंगे तो आप कैसलेट कर सकोगे, क्योंकि कैसलेट में होता क्या है, या तो रेशो से शुरू होगा या परसेंटेज से शुरू होगा। तो अगर आपने रेशो और परसेंटेज नहीं किया होगा तो आप कहाँ से कर लोगे। अभी I B P S clerical mains में क्या हुआ था, प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर डी आई आई थी फुल फ्लेज, ठीक है। तो आप मेन अभी चैप्टर की तैयारी करना भी शुरू कर दीजिए और साथ साथ एक लॉजिकल डी आई या कैसलेट वगैरह भी करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। अभी ये देखिए, ये simplification approximation missing number series, ये एग्जामिनर के ऊपर है, ये फाइव मार्क्स में ये पूछे या ना पूछे, ठीक है। हो सकता है वो चार डी, चार डी आई भी बना सकता है। चार डी आई कैसे, इसको कैंसिल कर देगा, इसकी जगह पर डी आई पूछ लेगा, ठीक है। अब वहाँ पर एग्जामिनर को चैलेंज नहीं कर सकते। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आने वाली वीडियो के लिए चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.